T20 world cup final में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सात विकेट के नुकसान पर एक सौ छिहत्तर रन बना लिए हैं और मुकाबला जीतने के लिए भारत को दक्षिण अफ्रीका की टीम को एक सौ छिहत्तर रनों के अंदर रोकना है। क्या इससे पहले कभी किसी टीम ने चेज करते हुए एक सौ छिहत्तर रन बनाए हैं? अभी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं News22Scope और मैं हूं राकेश रंजन। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच T20 World Cup का फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है बारबाडोस में और आपको बता दूं कि इस मुकाबले में टॉस भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। पहले ओवर में यह फैसला बिल्कुल सही साबित हो रहा था क्योंकि पहले ही ओवर में viratkohli ने ताबड़तोड़ चौके लगाए और पंद्रह रन बटोर लिए। दूसरे ओवर में भी सब कुछ ठीक चल रहा था, रोहित शर्मा ने दो चौके लगा लिए थे, लेकिन तीसरा चौका लगाते हुए वो शॉर्ट स्क्वायर लेग पर कैच किए गए और भारत का पहला विकेट गिरा और ये विकेट स्पिनर केशव महाराज ने लिया। और कुछ गेंदों के बाद ही ऋषभ पंत भी बिना खाता खोले वापस पवेलियन लौट गए और तेईस रनों के स्कोर पर ही भारत का दूसरा विकेट गिर गया और टीम संकट में दिखने लगी। यह संकट तब और गहरा गया जब Surya Kumar Yadav deep square leg पर कैच किए गए और वो भी सिर्फ तीन रन बनाकर अनुभवी गेंदबाज रबाडा ने उन्हें अपने जाल में फंसाया था। तो तीसरा विकेट जब गिरा तो भारत का स्कोर था तीन विकेट के नुकसान पर एक चौंतीस रन और अब यहां पर लगने लगा कि टीम संकट में आ गई है। लेकिन तभी viratkohli ने एक छोर संभाला, अक्षर पटेल आए, दोनों ने एक साझेदारी की। शुरू में धीरे-धीरे स्कोर किया, लेकिन बाद में अक्षर पटेल ने फोर्थ गियर में बल्लेबाजी की और देखते ही देखते चौके छक्के लगाने लगे। लेकिन आखिरकार इकतीस गेंदों पर सैंतालीस रन बनाने के बाद दुर्भाग्यशाली तरीके से अक्षर पटेल जो है वो रन आउट होते हैं और वहां पर तिहत्तर रनों की साझेदारी जो अक्षर पटेल और viratkohli के बीच हुई उसका अंत हो जाता है। भारत का स्कोर एक सौ छह रन चार विकेट के नुकसान पर चौदहवां ओवर ये चल रहा था। उसके बाद एक और साझेदारी पनपती है और ये साझेदारी पनपती है viratkohli और शिवम दुबे के बीच में। शिवम दुबे एक छोर से रन बनाने का सिलसिला जारी रखते हैं, विराट एक छोर संभाले रखते हैं, लेकिन अर्धशतक लगाने के बाद विराट ने भी अपने बल्ले का मुंह खोल दिया और चौके और छक्के लगाने शुरू कर दिए। लेकिन इसी प्रयास में viratkohli जो है वो आउट होते हैं छिहत्तर रन बनाकर उनसठ गेंदों पर लॉन्ग ऑन पर वो कैच किए जाते हैं और भारत का जो है वो पांचवां विकेट गिरता है एक सौ के स्कोर पर। इसके बाद शिवम दुबे भी आउट हो जाते हैं। शिवम दुबे ने 27 रन बनाए 16 गेंदों पर और फिर आखिरी गेंद पर रविंद्र जडेजा आउट होते हैं और भारतीय पारी निर्धारित 20 ओवर में समाप्त होती है एक सौ छिहत्तर रनों पर सात विकेट के नुकसान पर। मतलब यह कि अगर दक्षिण अफ्रीका को अपना पहला विश्व कप जीतना है तो उन्हें 177 रन बनाने होंगे। क्या ये इतना आसान है? रिकॉर्ड क्या कहते हैं? अगर हम रिकॉर्ड की बात करें तो जो हाईएस्ट चेज है किसी फाइनल में, ICC T twenty world cup final की मैं बात कर रहा हूं, तो वो है 173 रन जो ऑस्ट्रेलिया ने चेज किया था 2021 में न्यूजीलैंड के खिलाफ। मतलब ये कि अगर ये रन चेज होते हैं तो एक नया इतिहास रचा जाएगा और अगर दक्षिण अफ्रीका चेज करता है तब भी नया इतिहास रचा जाएगा। लेकिन भारतीय टीम के क्या इरादे हैं? जसप्रीत बुमराह किस तरह की गेंदबाजी करते हैं? क्या अर्शदीप अर्ली विकेट दिला पाएंगे? कुलदीप के चाइना मैन का क्या जवाब दक्षिण अफ्रीकी बैटर्स के पास है? अक्षर पटेल का इंटेलिजेंस किस तरह का है? रविंद्र जडेजा की एक्यूरेसी किस तरह की रहती है? इन सारी चीजों पर बहुत कुछ निर्भर करने वाला है। तो जो अभी जब दक्षिण अफ्रीका की पारी शुरू होगी तो इन सारे सवालों के जवाब हमें मिल जाएंगे, तो तब तक हमें उसका इंतजार करना चाहिए। अभी आपसे अनुमति लूंगा, इजाजत दें, नमस्कार।